Hi everyone, welcome back to my channel. और मेरे चैनल का नाम है Varsha Beauty care. आशा करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों, आज के इस video में मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ कि Black Sarri के साथ आप ग्लव्स कैसे पहन सकते हो और कैसे मेकअप कर सकते हो। तो दोस्तों, आज का video मोस्ट रिक्वेस्टेड video है, प्लीज़ video का अंत तक ज़रूर देखिएगा। I am sure आपको पसंद आएगा। कोविड नाइन्टीन के चलते दोस्तों ग्लव्स पहनना आजकल बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो गया है, तो इस तरीके से भी आप साड़ी पर ग्लव्स पहन सकते हैं जैसे मैंने यहाँ पर पहने हैं। तो प्लीज़ video का अंत तक ज़रूर देखिएगा दोस्तों, I am sure आपको आज की video बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं। यहाँ पर मैं सबसे पहले पिलग्रिम का टोनर अप्लाई कर लूँगी अपने फेस पर, इस तरीके से स्प्रे कर लूँगी। टोनर बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है समर्स में, आपके पीएच लेवल को भी ये बैलेंस करता है और आपकी स्किन को हाइड्रेट रखता है, तो टोनर को ज़रूर अप्लाई कीजिएगा। अब मैं यहाँ पर गुड वाइब्स की ये हनी जेल लगा रही हूँ। जिनकी स्किन बहुत ज़्यादा ऑयली है, मॉइस्चराइज़र सूट नहीं करता या पसंद नहीं है, तो वो जेल भी यूज़ कर सकते हैं समर्स में। इस तरीके से मैंने यहाँ पर हनी जेल इस्तेमाल की है और बहुत ही अच्छी है हनी जेल भी ये, इसका रिव्यू भी मैंने शेयर किया हुआ है अपने चैनल पर। अब मैं यहाँ पर दोस्तों लगा रही हूँ कलर स्क्रीन का प्राइमर। फेस प्राइमर लगाना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, आपके पोर्स को मिनिमाइज़ करता है और आपके पोर्स को ब्लर भी करता है, तो बहुत ही अच्छा प्राइमर है ये भी। दोस्तों अब मैं यहाँ पर लगा रही हूँ मेबेलिन फिट मी फाउंडेशन। ये समर्स के लिए बहुत ही अच्छा फाउंडेशन है, मुझे तो बहुत ज़्यादा पसंद आता है। और इस तरीके से मैं इसे डॉट डॉट करते हुए लगा लूँगी। ये फिंगर की हेल्प से भी ईजिली ब्लेंड हो जाता है और ब्रश की हेल्प से भी। और दोस्तों ये जो आज का मेकअप लुक है ना, बहुत ही कम समय में हो जाएगा, मिनटों में हो जाएगा, बहुत ज़्यादा देर आपको नहीं लगने वाली है इस लुक को करने के लिए। तो यहाँ पर मैं एक फ्लफ़ी ब्लेंडिंग ब्रश लूँगी और इस तरीके से फाउंडेशन को अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। और दोस्तों सभी मेकअप प्रोडक्ट्स के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, तो प्लीज़ आप एक बार चेक ज़रूर कर लीजिएगा। अब मैं दोस्तों ये हुडा ब्यूटी का प्रो कंसीलर ले रही हूँ, इस तरीके से अपनी आईलिड पर लगा लूँगी और जहाँ भी मुझे हल्के फुल्के डार्क सर्कल्स हैं वहाँ पर लगा लूँगी। इस तरीके से मैं फिंगर की हेल्प से इसे ब्लेंड कर लूँगी। बहुत ही अच्छा कंसीलर है ये, कलर करेक्टर भी आप इसे बोल सकते हो, बहुत ही पसंद आया मुझे तो, बहुत अच्छा है ये और डस्की स्किन वालों के लिए भी बहुत ही बेस्ट है। अब मैं यहाँ पर Maybelline Fit Me compact powder लूँगी और इसे इस तरीके से सेट कर लूँगी, फाउंडेशन को भी और कंसीलर को भी। समर्स में कॉम्पैक्ट पाउडर लगाना बिल्कुल मत भूलिएगा। अगर आपकी dry skin है तो आप स्किप भी कर सकते हो, लेकिन अगर आपकी ऑयली स्किन है तो आपको कॉम्पैक्ट पाउडर ज़रूर लगाना चाहिए। इसके बाद दोस्तों मैं यहाँ पर स्विस ब्यूटी का मेकअप फिक्सर स्प्रे कर लूँगी अपने फेस पर, मेकअप को फिक्स करने के लिए, मेरा जो बेस है वो अच्छे से फिक्स हो जाए। और अब मैं यहाँ पर मालियो के eyeshadow palette से डार्क ब्राउन शेड लूँगी और इस तरीके से अपनी क्रीज लाइन पर इसे लगाते हुए अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। आपके पास जो भी आई शेडो में ब्राउन शेड हो उसे आप ले लीजिए, इस तरीके से डार्क ब्राउन शेड लेना है, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। इसके बाद मैं यहाँ पर स्टे कुर्की का बटास काजल ले रही हूँ। ये बहुत ही अच्छा काजल है दोस्तों, इसका रिव्यू मैंने अपने चैनल पर शेयर किया हुआ है। वाटर प्रूफ है, स्मच प्रूफ है और बहुत ही अच्छा काजल है। गर्मियों के लिए तो बेस्ट है ये काजल, आप ज़रूर परचेज़ कर लीजिएगा, बहुत ही अच्छा काजल है। और इस तरीके से मैं स्मॉल ब्लेंडिंग ब्रश लूँगी और इसे स्मच कर लूँगी इस तरीके से, क्योंकि मैंने आज black smokey eye look करना है तो इस तरीके से मैं इसे ब्लेंड कर लूँगी। और अब मैं यहाँ पर पलाडियो के eyeshadow palette से ये ब्लैक कलर लूँगी और इस तरीके से जहाँ पर मैंने ये स्मच किया है अपना काजल, तो उसी के ऊपर मैं इसे इस तरीके से लगा लूँगी। और अब मैं यहाँ पर ले रही हूँ पर्पल का कंसीलर और इस तरीके से अपनी आईब्रोज़ को डिफाइन कर लूँगी। आप ये काम पहले भी कर सकते हो, और मैंने यहाँ सोचा चलो मैं बाद में भी कर कर देख लेती हूँ। तो स्मॉल फ्लैट ब्रश की हेल्प से आपने इसे इस तरीके से कंसीलर को लगा लेना है। अब मैं यहाँ पर स्टे कुर्की का ही काजल लगा लूँगी इस तरीके से। अंदर की तरफ भी आप ज़रूर लगा लीजिएगा काजल को। और अब मैं यहाँ पर शिवाना का ब्लश पैलेट ले रही हूँ, इसकी हेल्प से मैं अपने फेस को कंटोर कर लूँगी यहाँ पर इस तरीके से, कॉन्टोरिंग ब्रश की हेल्प से। नेक्स्ट मैं मालियो के eyeshadow palette से ये डार्क ब्राउन कलर का शेड लूँगी और इस तरीके से अपने आईब्रोज़ को फिल कर लूँगी। तो आज मैंने आईब्रोज़ को फिल भी बाद में ही किया है, वैसे आप बाद में भी कर सकते हो, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, पहले भी कर सकते हो। तो एंगुलर ब्रश की हेल्प से मैं यहाँ पर अपनी आईब्रोज़ को फिल कर लूँगी। और अब मैं सेम पैलेट से यहाँ पर ब्लश अप्लाई कर रही हूँ। मैं यहाँ पर पीच कलर का ब्लश लगा रही हूँ, थोड़ा ऑरेंज और थोड़ा पीची सा शेड है ये। और अब मैं सेम पैलेट से हाइलाइटर लगा लूँगी। रियल टेक्निक का ब्रश है ये दोस्तों, और इसकी हेल्प से मैं यहाँ पर हाइलाइटर लगा रही हूँ। तो ये देखिए हो गया ना, बहुत ही मिनटों में हो जाने वाला मेकअप है दोस्तों, एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा आप भी। और अब मैं यहाँ पर स्टे कुर्की की लिक्विड लिपस्टिक लगा रही हूँ। तो ये शेड भी बहुत ही प्यारा है दोस्तों, डस्की स्किन वालों के लिए बहुत ही ब्यूटीफुल शेड है और इसका रिव्यू भी दोस्तों मैंने अपने चैनल पर शेयर किया हुआ है। और दोस्तों ये है मेरा फाइनल लुक। इस तरीके से मैंने ग्लव्स पहन लिए थे, ये आप देख सकते हो। और दोस्तों मैंने पोनी बनाई है यहाँ पर, आप देख सकते हो। और आपको जो भी हेयर स्टाइल पसंद हो वो आप कर सकते हो दोस्तों। उम्मीद करती हूँ कि आपको पसंद आएगी मेरी आज की वीडियो, और पसंद आए तो प्लीज़ फ्रेंड मेरी इस वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताना दोस्तों कि आपको मेरा ये आज का वीडियो कैसा लगा। और दोस्तों आप मुझे फॉलो कर सकते हो फेसबुक, इंस्टाग्राम, एम एक्स टकाटक पर भी। मैं आपसे मिलती हूँ और भी हेल्पफुल वीडियोस के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care, love you all.